तो हेलो और वाट्स अपकेस केसो आप सब स्वागत आप सभी का BGMI के एक और ब्रैंड नीव वीडियो में आज कि इस वीडियो में मैं आपको बताने वालों BGMI में एक ब्रैंड न्यू मिसन आया है और इसे आप कब तक ले सकते हो और कब तक काधी कि आप, कौन से रॉयल पास में आप इसे ले सकते हो और अगर आप इन deux points को लेते हो और आप नेख्श रॉयल पास को काफ़ी बढ़िया तरीके से लेवल अप कर पाओगे यानि कि काफी इसली नेक्स्ट रॉयल पास में अपने रैंक्स को बढ़ा पाऊगे तो आज ये वीडियो आपके लिए काफी ज़्यादा इंफोर्मेटिव एन हेल्फुल होने वाली है तो make sure इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना और सीधा सुरू करते हैं ओल अलगर तो जैसे आप गेम उपन करोंगे आपको सिंपली इवेंट्स में ऐसे स्कॉल करोगे तापको बोनस आर्पी पॉंट्स देखने को मिल जाएगा बाकि अगर आपको यहां से नहीं देखने को मिलते हैं आपको यहां आर्पी पे क्लिक करना ठीक है एट उसके बाद आपको यह जो बॉक्स है यहाँ पर क्लिक कर देना है यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर यहाँ पर देखने को मिल जाएगा जैसा कि आप यहाँ पर देखने को मिलेगा ठीक है अब बाकी बात करते हैं इस इवेंट में आपको पार्टिसिपेट करना है ताकि आप आप नेक्स्टरऊल पास के लिए पॉइंट्स ले सको ठीक है अब नेक्स्टरऊल पॉइंट्स के लिए पॉइंट्स क्यों लंगे था आपको पता होगा जैसे यहाँ आप अपना आर्पी खरीत ओंगे वी एकए उसमें आप आर्पीं खें घ्रत दोगे इसमें आत давно मिल मिल जाएगा उसके बाद अगर आप बढ़ाना चाहते हो 13 से आगे जाना चाहते हो इन पॉइंट्स को आप यूज करके बढ़ा सकते हो ठीक है तो इसलिए ये जो इवेंट है आपके लिए इंपोर्टेंट है बाकी बात करते हैं इसमें करना क्या अपने को तो सबसे पहले अ सब्सक्राइब करना चाहते हैं अगर आप मतलब करना चाहते हो तो कर लो बाकी मैं रिकमेंड करूंगा मत करो कोई जरूत नहीं है अठाख सद्सक्राइब को हमाई बाकष करने के लिए सैटक्रे में आपको यूझी प्रम्लम हो लिए और नहीं कोई पर यूझी आपको अट जाएगा है आपको सम्ली two one देखने को मिलेगा तो यह जो है यह कौई नहीं है इससे आप कोई नहीं समझ लो जो समझना है समझो इस्टोकेन का यूज कहा है यहाँ पर डूबारा करना चाहो तो तो इसके लिए अब टोकेन कैसे मिलेगा यह टोकेन आपको स्पीन जारी और यह missions करके मिलेगा ठीक है अब यह missions काफी easy है मैं आपको recommend कुरूँगा फड़ा फ़र से mission कर लो mission करके token collect करके रखके रहो ठीक है ध्यान से सुनना यह tokens है tokens coins जो कहना है कहलो coins है ठीक है और उसके बाद आपको missions को complete करके coins को collect कर लेना है and जैसे ही next royal pass आता है आपको simply यहाँ पर आना ठीक है ध्यान रखना यह जो event है 23 को खतम हो जाएगा तो 23 से पहले आपको यह सारी काम कर लेना है आपको यह सारे token collect करके रखने है and एक साथ आपको यहाँ पर जो है click करके open करना है जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर into one है ना इसका मतलब यह नहीं है कि मेरे प token चाहिए होता है token आप missions करके करोगे जैसे यहाँ पर एक token होगा आप यहाँ पर कर सकते हो ठीक है बाकि मेरे पर अभी तक token नहीं है क्योंकि मैंने आज अभी गेम ही नहीं खिला है और काफी बीजी था बास ठीक है तो आप यह कर सकतो bonus RP points में बाकि यार अगर आपको कोई still confusion है तो आप comment कर देना overall बता दूँ आपको करना कुछ मिए जो missions दिये हैं वो खेलो ठीक है यह missions complete करो इसके साथ क्या रहता है यह बिल्कुल random है इसमें आप कुछ भी नहीं कर सकते हो ठीक है आपको simply जो करना है वो है कि mission आपको simply complete करना है मिशन complete करके tokens लेना है और इन tokens से आपको simply यहाँ पर spin करना है तो बस वालोग आज आज की इस वीडियो में इतना है इस वीडियो में मैंने आपको bonus आरवे points के बारे में explain कर दिया अगर आपको still कोई doubt है तो please कमेंट कर देना मैं आपको reply दे दूँगा instantly बाकि guys अगर आपको वीडियो पसंद आए तो please वीडियो को लाइक कर देना ऐसे ही कमाल के informative वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना क्योंकि जैसा कि आप देख सकते हैं 98% और वीडियो को लाइक नहीं करते हैं चैनल को सब्सक्राइब ने करते हैं तो प्लीज आर ऐसा मत करो फड़ा फड़ से वीडियो को लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो मिलता हूं मैं आपसे एक और ब्रैंड नी वीडियो में बाए बाए